साथियों, देश तो गोवा से पहले आज़ाद हुआ था, देश के अधिकांस लोगों को अपने अधिकार मिल चुके थे, अब उनके पास अपने सपनों को जीने का समय था, उनके पास विकल पता कि वो शाशन सत्ता के लिए संगर्ष कर सकते थे, पद प्रतिष्ठा ले सकते थे, लेकिन कितने ही सिनानियों ने वो सब छोड़ कर गोवा की आज़ादी के लिए संगर्ष और बलिदान का रास्ता चुना, गोवा के लोगों ने भी मुक्ती और स्वराज के लिए आंदोलन को कभी थमने नहीं दिया, उन्होंने भारत के इतिहास में सबसे लंबे समय तक आज़ादी की लोव को जला कर रखा, ऐसा इसलिए क्योंकि भारत सिर्फ एक राजनीतिक सत्तावर नहीं है, भारत मानवतां के हीतों की रक्षा करने वाला एक विचार है, एक परिवार है, भारत एक ऐसा भाव है, जहां राष्ट्र स्वसे उपर होता है, सर्वोपरी होता है, जहां एक ही मंत्र होता है, राष्ट्र प्रधम, नेशन फर्स्ट, जहां एक इस संकल्प होता है, एक भारत, स्रेश्ट भारत, आप देखिए, लुईस दी मिनेजीस ब्रांगाजा, स्त्रिश्त्राव ब्रांगाजा दकुना, जूलियो मिनेजीस जैसे नाम हो, पुर्शोतम काकोड कर, लक्ष्मिकान भैंबरे जैसे सेनानी हो, या फिर बाला राया मापारी जैसे युवाओं के बलिदान, हमारे कितने ही सेनानियों ने आजहदी के बाद भी आंदुलन किये, पिडाएं जेली, बलिदान दिया, लेकिन इस मूवमेंट को रुकने नहीं दिया, आजहदी के ठीक पहले, राम मडोहर लोईया जी से लेकर, आजहदी के बाद, जनसंग के कितने ही नेताओं तक, ये मुक्ति आंदुलन लगाता चला था, याद करिए, मोहन रानड़ाई जी को, जिन्हें गोवा की मुक्ति के लिए अंदुलन करने पर जेल भेज़ दिया था, उन्हें सालों तक, जेल में याकना जेल नी पड़ी, गोवा की आजहदी के बाद भी, उन्हें कई साल तक, जेल में ही रहना पड़ा, तब रानाड़ी जी, जैसे क्रांती कारी के लिए, अटल्जी ने देश की संसद में आवाज उठाई थी, आजहाद गोवान तक दल से जुड़े, कितने ही नेताओं ने भी, गोवान दोलन के लिए अपना सर्वस्वा अरपन किया था, प्रभाकर, त्रीविक्रम बैत्य, विश्वनात लवांडे, जंगरनात राव जोशी, नाना काजरेकर, सुदिर फड़के, ऐसे कितने ही सेनानी थे, जिनोंने गोवा, दमन, दीव, दादरा और नगरहवेली की आजहादी के लिए संगर्ष किया, इस आंदोलन को दिशा दी, उर्जा दी, साथियों, गोवा, मुक्ती, विमोचन समीति के सत्याग्र में, 31 सत्याग्रियों को अपने प्रान घवाने पड़े थे, आप सोचिए, इस बलिदानियों के बारे में, पंजाब के वीर करनेल सीम बेनिपाल, जैसे वीरों के बारे में, इनके भीतर एक चट पटार थी, क्योंकि उस समय, देश का एक हिस्सा तब भी परा दिन्दा, कुछ देश वाचियों को तब भी आजादी नहीं मिली थी, और आज मैं इस अवसर पर ये भी कहूँगा, कि अगर सरदार बल्लभाई पटेल कुछ वर्ष और जिवित रहते, तो गोवा को अपनी मुक्ति के लिए इतना इंतजार नहीं करना परता,